नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। आज आपके साथ कुछ खबरों पर मिला जुला कर चर्चा, क्योंकि यही हमारा भारत है और भारत के आगे जो संकट है उसकी कहानी कह रही हैं ये सारी तस्वीरें। सबसे पहले चर्चा राहुल गांधी और BharatJodoYatra की, उस पर जो शर्मनाक हमला किया है, जिसे हम अक्सर बोलते हैं बिलो द बेल्ट हमला, भाजपा के IT cell ने किया है एक एनिमेटेड कार्टून वीडियो बनाकर, जिसमें राहुल गांधी को एक विफल, सनकी, कमजोर व्यक्ति, एक विफल नेता के तौर पे दिखाने की पूरी की पूरी साजिश रची गई है, जिसे भाजपा के IT cell Amit Malviya से लेकर झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास, भाजपा का पूरा का पूरा दल बल उसे पूरी बेशर्मी के साथ ट्वीट कर रहा है। उसने एक बात तो बहुत साफ कर दी है कि भाजपा बहुत भीतर तक BharatJodoYatra, उसका जो संदेश है, जिस तरह से अभी जो तस्वीरें हमारे सामने हैं, जिस तरह से बड़े पैमाने पर भारत का आम नागरिक उससे जुड़ने की कोशिश कर रहा है, उससे बहुत परेशान है। उसे लग रहा है कि जो नैरेटिव 2014 से लेकर अब तक उसने विकसित किया, जो हमारे आपके दिमागों पर उसने थोपा, राहुल गांधी की जो पप्पू करके इमेज थोपी, छवि थोपी है, कहीं ऐसा ना हो कि उस छवि को तोड़ते हुए राहुल गांधी एक कामयाब नेता के तौर पर स्थापित हो जाएं। जो कम से कम अभी 3-4 रा-, राज्यों में जो यात्रा चली है, उसमें कम से कम यह छवि साबित हो रही है कि राहुल गांधी के बारे में जो अवधारणा बनाने की कोशिश की थी मीडिया के जरिए, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज के जरिए या इस तरह के कार्टून एनिमेशंस के जरिए, वह बड़े पैमाने पर टूटी है। अब आप देखिए कि यह जो पूरा का पूरा अभियान चलाया है, यह भाजपा के गंदी सोच जो है उसे तो दर्शाता ही है, और साथ ही साथ एक बात बहुत और साफ कर देता है कि वह किसी भी सूरत में कोई भी मौका नहीं चूकना चाहती अपनी नफरत को फैलाने में। शायद यही वजह है कि पिछले कुछ दिनों में हमें दिखाई दे रहा है कि जो नफरती एजेंडा है ये बहुत तेज हो गया है, ये जो हमला है यह बहुत तेज हो गया है। क्या ये महज इत्तेफाक है कि दिल्ली के पास गुड़गांव में एक मस्जिद पर हमला होता है और उसके बाद तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में कुतुब शाही मस्जिद में हिंदू धर्म को बदनाम करने वाली भीड़ घुसती है और बिल्कुल बाबरी मस्जिद के दिनों की याद दिलाते हुए वहां पर मूर्ति रखकर आती है।
अब आप देखिए कि जब लोग बात कर रहे हैं अपने बुनियादी अधिकारों की, लोग बात कर रहे हैं महंगाई की, रोजी रोटी की, बात कर रहे हैं अमन की, उस समय नफरत को वापस फोकस में लाने का काम कितनी तेजी से हो रहा है कि शायद इसकी गिनती करनी ही मुश्किल हो गई है। मिसाल के तौर पर देखिए देश की राजधानी दिल्ली। जी हाँ, दिल्ली में रंजीत नगर इलाके में दो समूहों के बीच लड़ाई होती है। दो तरफ से लड़के हैं जो सीसीटीवी फुटेज दिल्ली पुलिस ने जारी किया है, सबके सामने है, मीडिया में रिपोर्टेड है। दो समूहों के बीच लड़ाई है, दो समूहों में लड़के एक दूसरे को मारते हैं, बाइक की हॉन्किंग को लेकर मुद्दा आता है सामने। जो लड़का, जो समूह, दो तीन लोग जो एक बाइक वाले के रोकते हैं, उस पर हमला करते हैं। हमला करने वाला युवक ही, जो उसकी टीम है, उसमें से एक हिंदू युवक मारा जाता है। यह सब कुछ सबके सामने है। मारा गया लड़का नीतीश और उसके दो साथी आलोक और मोंटी बाइक पर जाने वाले लड़कों को रोक रहे हैं। यह सब सबके सामने तथ्य है। यह ऐसा तथ्य है जो दिल्ली पुलिस आधिकारिक तौर पर, जी हाँ, वही दिल्ली पुलिस जिनके मुखिया, जिनकी कमान देश के गृह मंत्री AmitShah के पास है, जो उनके अंडर में काम करती है, वह भी कह रही है कि इस पूरी घटना में कोई सांप्रदायिक एंगल नहीं है। लेकिन देखिए, जो इस तरह के नफरती एजेंट हैं, जो इस तरह के लेखक पत्रकार हैं और भाजपा नेता कपिल मिश्रा, जिनको हम सब जानते हैं कि किस तरह से इसी दिल्ली को जलाने के लिए सड़कों पर उतर के वे नारे लगा रहे थे, गोली मारो सालों को, वो कुख्यात नेता इस पूरी घटना को सांप्रदायिक एंगल देने में लगे हुए हैं। और ठीक इसी बीच इसी दिल्ली में दोबारा तनाव गरमाया हुआ है। यह तनाव दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया की जो सीबीआई पूछताछ कर रही है उसके इर्द गिर्द है। जिस तरह से मनीष सिसोदिया ने बहुत साफ-साफ शब्दों में कहा कि यह सारा का सारा हंगामा, सारा का सारा बवाल Gujarat चुनाव के संदर्भ में मचाया जा रहा है, उससे एक बात दोबारा साफ होती है कि बदले की राजनीति पे जब स्टेट और स्टेट एजेंसीज उतारू होती हैं, उसमें कुछ भी कहीं पर भी हो सकता है, किसी की भी गिरफ्तारी हो सकती है और शायद देश का जो फेडरल स्ट्रक्चर है, जो संघीय ढांचा है वह बहुत लंबे समय से निशाने पर है। मनीष के साथ जो कुछ हो रहा है यह उसकी एक छोटी तस्वीर है। दोस्तों, एक सीधी सीधी अपील आपके नाम। आज के दौर में हम और आप सबसे ज्यादा जानते हैं कि स्वतंत्र मीडिया यानी इंडिपेंडेंट मीडिया पर जो तलवार लटक रही है उसमें हर समय लगता है कि खबरों पर पहरा है और ऐसे में बहुत ज़रूरी हो जाता है कि स्वतंत्र पत्रकारिता को, माध्यमों को बचाए रखना। NewsClick इसी तरह से आपके लिए ग्राउंड से रिपोर्ट्स लाता है, आपके लिए वे खबरें लेकर आता है जिनके बारे में अक्सर मुख्य धारा के मीडिया में, कॉरपोरेट मीडिया में तकरीबन न के बराबर जगह मिलती है। हम रिपोर्ट करते हैं मजदूरों पर, किसानों पर, उन तमाम संघर्षों पर जो देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए, असली मुद्दों को सामने लाने के लिए चल रहे हैं। और साथ ही साथ हम केवल राजनीति ही नहीं बल्कि विज्ञान, कृषि, तकनीक, अंतर्राष्ट्रीय खबरें और उन खबरों से जुड़े विभिन्न पहलुओं को भी पूरी मजबूती के साथ उजागर करते हैं और यह आपकी मदद से ही हो पाता है। हम चाहते हैं कि NewsClick आपके साथ रहे, आपके समर्थन की हमें सख्त ज़रूरत है। हम चाहते हैं कि जो हमारी बेबाक और स्वतंत्र पत्रकारिता है उसे आप समर्थन दें, हमें सब्सक्राइब करें, नीचे दिए लिंक पर जाएं और हमें अपना समर्थन दें। ये लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मौजूद है। शुक्रिया। दोस्तों, न्याय और अन्याय के बीच एक ही दिन में कैसे बड़े खेल हो जाते हैं, कैसे पूरा पासा, पूरी कहानी पलट जाती है, इसकी ताज़ा मिसाल है न्यायपालिका। अब देखिए, मुंबई उच्च न्यायालय बरी करता है और देश की सबसे बड़ी अदालत मुंबई हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ फैसला देती है। यह पूरा का पूरा मामला जुड़ा हुआ है गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम के तहत माओवादी संगठन से संबंध रखने के आरोप में 90% विकलांग दिल्ली के प्रोफेसर जी.एन साईबाबा और उनके साथ साथ पत्रकार, राजनीतिक एक्टिविस्ट प्रशांत राही, Hem Mishra, महेश तिर्की, विजय नान सहित अन्य लोगों की जो गिरफ्तारी हुई थी उससे जुड़ा हुआ मामला है। मुंबई हाई कोर्ट पूरी सुनवाई के बाद इन तमाम लोगों को इन आरोपों से बरी करता है और साफ-साफ कहता है कि इन्हें बाहर आना चाहिए जेल से। और उसके बाद देखिए कि जिस तरह से सरकार भागी भागी जाती है सुप्रीम कोर्ट में, वहां पर दो तीन चीजें जो सामने आई हैं वह गंभीर चिंता का विषय हैं, क्योंकि अदालत एक ही किताब के आधार पर चलती है, उसकी अलग-अलग व्याख्याएं क्या इतनी अलग हो सकती हैं?
और वह अलग क्या कुछ मामलों में ही हो सकती हैं? इन सबको लेकर बहुत गहरे गंभीर सवाल हैं। लोकतंत्र के लिए बहुत शर्मनाक दिन है जब हम यह पाते हैं कि एक फैसले को उलटने के लिए किस तरह से पूरे सिस्टम को मैनेज किया जाता है। आप देखिए, मुंबई हाई कोर्ट ने जो बुनियादी सवाल इस मामले में उठाया, उसने कहा कि आरोप कितने ही गंभीर क्यों ना हो, कानून के अनुपालन के मामले में किसी भी तरह की प्रक्रियागत छूट नहीं ली जा सकती। कानून का राज कानून के द्वारा निर्धारित प्रक्रिया के पालन करने में है और इसे सुप्रीम कोर्ट ने पलट दिया। उसने कहा कि चूंकि आरोप बहुत गंभीर है, इसलिए प्रक्रिया का अनुपालन जैसी मामूली बातों को आधार बनाकर आरोपियों को रिहा नहीं किया जा सकता। और आप देखिए कि ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया देश और दुनिया के सामने हुई, इसने एक बात साफ की कि अगर स्टेट, अगर सत्ता कुछ लोगों की रिहाई ना चाहे तो वो पूरे के पूरे सिस्टम को किस तरह से मैनेज करती है। यहाँ यह नहीं भूलना चाहिए कि जैसे ही मुंबई हाई कोर्ट ने रिहाई की, उसके बाद भाजपा नेता जो महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस, वह किस तरह से पब्लिक में जाते हैं और कहते हैं कि यह बहुत बड़ा खतरे का संकेत है। सुप्रीम कोर्ट रोकता है तो उसका स्वागत करते हैं। यानी जो फैसले हैं वो बहुत साफ साफ दिखाई दे रहे हैं और इससे एक और बहुत गंभीर मामला जुड़ा हुआ है। यहाँ जिन लोगों की हमने आपसे बात की, ये सारे लोग, इनके खिलाफ मामला बन चुका था, सजा हो चुकी थी और मुंबई हाई कोर्ट ने यह फैसला सुनाया था, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने पलटा। अब आप देखिए, यह शख्स जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, इसके खिलाफ बलात्कार का मामला है, हत्याओं का मामला है, अदालत ने इसे दोषी भी करार दिया है, लेकिन कितनी आराम से, कितनी तसल्ली से इसे 40 दिन के फरलो पर छोड़ दिया जाता है। और सिर्फ 40 दिन, यही 40 दिन नहीं है, इस साल यानी 2022 में अगर ये 40 दिन जोड़ दिए जाएं तो 3 महीने करीब यह शख्स जेल से बाहर है। और जेल से बाहर जाकर ये जो अपना मठ चलाता है, वहां जाकर पूरी शान शौकत से जिस पॉलिटिकल मैसेज के लिए इसे छोड़ा गया है उसे करने पर तुरंत उतारू हो जाता है। यानी साफ है, आप अगर सत्ता में बैठे पार्टी के लिए फायदेमंद हैं, चुनाव में आपके फॉलोअर्स जो अंधभक्त हैं वह असर डाल सकते हैं, तो आपको जेल से बाहर निकालने के लिए सरकार सब कुछ कर सकती है। और यह सारा का सारा काम, ये सारी की सारी डील खुलकर होती है, पूरी बेशर्मी के साथ होती है। और इसमें हरियाणा के जेल मंत्री जिस तरह से बात करते हैं, वह बताता है कि इस डेरा सच्चा सौदा का जो प्रमुख है Ram Rahim गुरमीत, उसके पीछे कौन लोग हैं, आखिर क्यों जब पहली बार छोड़ा गया फरवरी में, उस समय पंजाब में चुनाव थे, दूसरी बार जून में छोड़ा गया तब नगर पालिका के चुनाव थे, और इस समय जब छोड़ा गया तब Adampur में उपचुनाव है। ये सारा का सारा इलाका गुरमीत के भक्तों का इलाका है, जहां पर यह अपना पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस सीधे-सीधे डालता है। और सबसे दुखद फोटो यह है कि जो शख्स जेल में गया लड़कियों के यौन शोषण के आरोप में, बलात्कार के आरोप में, बलात्कार की मांग उठाने वालों की हत्या करने के आरोप में, उसके स्वागत में महिलाएं उतरती हैं, डांस करती हैं, रंगारंग कपड़े पहनती हैं और यह कहती हैं कि यह तो हमारी दिवाली है क्योंकि हमारा राम बाहर आ गया है। शायद इससे शर्मनाक तस्वीर भारतीय लोकतंत्र की और कुछ नहीं हो सकती। यहां पर आपको हम बता दें कि Adampur उपचुनाव, यह सीट पहले कांग्रेस के पास थी। कुलदीप बिश्नोई यहां से जीते थे, जो बाद में कांग्रेस छोड़कर भाजपा का दामन उन्होंने थाम लिया। सीट खाली हुई और अब कुलदीप बिश्नोई ने और भाजपा ने जो परिवार हटाओ के नाम पर राजनीति करते हैं और परिवार बढ़ाते हैं, ठीक उसी की नज़ीर करते हुए, उसी का एग्जाम्पल देते हुए कुलदीप बिश्नोई के बेटे भव्य बिश्नोई यहां से चुनाव लड़ रहे हैं। और इस पूरे इलाके में गुरमीत का, उसके डेरे का अच्छा खासा असर बताया जाता है। सवाल बहुत साफ है कि एक तरफ बलात्कारी के स्वागत में नाचने वाली महिलाओं का ये पूरा का पूरा दृश्य है। दोस्तों, एक अहम सवाल जो हमने आपसे उस समय भी पूछा था जब Gujarat में सामूहिक बलात्कार और अपने चौदह परिजनों को खोने वाली Bilkis के जो बलात्कारी और जो हत्यारे थे, वे जब बाहर आए थे, जब उन्हें पंद्रह अगस्त को छोड़ा गया था, उस समय इन बलात्कारियों और हत्यारों को जो लोग फूल माला पहना रहे थे, उस समय भी हमने आपसे पूछा था, आपसे कहा था कि यह सिलसिला सिर्फ यही नहीं रुकेगा।
और आज देखिए कि गुरमीत, जिसने बलात्कार और हत्या किसी मुसलमान की नहीं की, हिंदू बेटी का ही अपमान किया था, लेकिन आज जिस तरह से पूरा का पूरा स्टेट उसे बार-बार जेल से बाहर भेजता है, यहां दोनों तस्वीरें एक ही मैसेज दे रही हैं कि मोदी जी और मोदी जी का जो पूरा का पूरा नारा है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, वह दफन हो चुका है और पूरी की पूरी सरकार बलात्कारियों और हत्यारों के पक्ष में खड़ी हुई है। भारत की भूख, भारत में भुखमरी एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खबर बनी। Global Hunger Index, विश्व का जो भुखमरी का सूचकांक है, वह जारी हुआ और इसमें भारत 121 देशों में 107वें पायदान पर है। यानी दुनिया में जो अर्थव्यवस्था इतनी तेजी से बढ़ रही है, मोदी जी जो विश्व गुरु होने का दावा कर रहे हैं, उसमें भारत से सिर्फ 14 देश ही ऐसे हैं जिनकी हाल, जिनकी स्थिति भुखमरी में हमसे खराब है। अब आप देखिए, 16.3% भारतीय जनसंख्या कुपोषित है। 5 साल से कम उम्र वाले करीब 36% बच्चे स्टंट यानी ठिगने हैं। 3.3 बच्चे पांचवें जन्मदिन से पहले ही मर जाते हैं। और आप देखिए, ये जो Global Hunger Index आया है, इस पर सरकार सोचना तक नहीं चाहती। हम सब जानते हैं कि मोदी सरकार किस तरह से इसे खारिज कर चुकी है। शायद उनके दिमाग में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का ही तर्क चल रहा होगा। ये जो वीडियो है निर्मला सीतारमन जी का, ये अपने आप में बता रहा है कि भारत सरकार जो सच सामने दिखाई दे रहा है, जो भूख सामने दिखाई दे रही है, जो भारत की पूरी की पूरी संपदा छिन रही है, सब कुछ सामने है, उससे कैसे बेशर्मी से नकारते हैं, इसकी मिसाल निर्मला सीतारमन ने इस तर्क के साथ दी जब उनसे पूछा गया कि रुपए में लगातार गिरावट आ रही है, इसे रोकने के लिए वह क्या कर रही हैं, भारत सरकार क्या कर रही है, तो उन्होंने कहा दरअसल रुपया नहीं गिर रहा, डॉलर मजबूत हो रहा है।
First of all, I would look at it as not rupee sliding, I will look at it as dollar strengthening.
शायद उसी तर्ज पर भाजपा, भाजपा से जुड़े अंधभक्त लोग Global Hunger Index के बारे में यह कह रहे होंगे, यह कहना शुरू कर चुके हैं कि दरअसल भारत में भुखमरी नहीं है, भारत में जो भुखमरी है इसका कोई संबंध खाने में जो भीषण कमी है इससे बिल्कुल नहीं है। ना ही खाद्य वस्तुओं की कीमतें बढ़ी हैं, ना ही बेकारी है, ना ही बेरोजगारी है, कुछ नहीं है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का अगर तर्क हम आगे बढ़ाएं, भाजपा के अंधभक्तों के हिसाब से दरअसल भारतीयों ने डाइटिंग करनी शुरू कर दी होगी, वे खाना ही कम खा रहे होंगे, शायद इसलिए हमारा देश भुखमरी में चमक रहा है। ये जो सारा का सारा तंज है, ये जो सारा का सारा व्यंग है, यह हमें सौ फीसदी लगता है कि भाजपा और भाजपा का जो पूरा प्रचार तंत्र है उसे समझ नहीं आएगा, क्योंकि उसे यह भी समझ नहीं आता जब मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान देश के गृह मंत्री AmitShah के साथ एमबीबीएस की पढ़ाई हिंदी में करने की बात करते हैं, किताबें लॉन्च करते हैं, तब उन किताबों का जो शीर्षक है उसमें और के अलावा कुछ भी हिंदी में नहीं होता, सब कुछ अंग्रेजी में है। वे बार-बार बोलते तो हैं कि यहाँ पर आप सब कुछ हिंदी में पढ़ सकते हैं, लेकिन वह यह बताना भूल जाते हैं कि जिन भारतीय बच्चों को वो बता रहे हैं कि सिर्फ हिंदी में पढ़ें, वह अपने बच्चे को अमेरिका में भेजते हैं, अमेरिका से उन्हें लॉ की डिग्री दिलवाते हैं। तो ये जो भारत के लोगों की कहानी है, जो भारत के युवाओं के भविष्य के साथ छेड़खानी की पूरी की पूरी बानगी है, इसके बारे में बात करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि यह तस्वीर सिर्फ उत्तर प्रदेश के बेरोजगारों की नहीं है, जो लाखों की संख्या में कुछ सैकड़ों भर्तियों के लिए अपना पूरा दिन, अपनी पूरी जवानी खराब कर रहे थे। यह संकट हम सबका है, पूरे मुल्क का है। शुक्रिया।